नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं UPSSSC की कुछ भर्तियों को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट के संबंध में, और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। देखिए भैया, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं UPSSSC की परीक्षाओं को लेकर। और यहाँ जैसा कि लिखा है आप देख सकते हैं, UPSSSC की परीक्षाओं का लटकना तय। जी हाँ दोस्तों, ये लाइन जो मैंने लिखी है, इस लाइन का पूरा मैंने निचोड़ निकाला है, तभी मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं कि UPSSSC की जो आने वाले टाइम में जितनी भी परीक्षाएं हैं उनका लटकना बिल्कुल तय लग रहा है। क्योंकि आपको मालूम होगा कि नवंबर में, नवंबर 2023 में एग्ज़ाम की शुरुआत हो जानी चाहिए थी, चाहे वो आईटीआई इंस्ट्रक्टर की परीक्षा हो, चाहे वो नेत्र परीक्षण अधिकारी की परीक्षा हो, दंत चिकित्सक की परीक्षा हो, ऑडिटर की परीक्षा हो, वीपीओ की परीक्षा हो, इन सारे एग्ज़ाम्स को नवंबर में शुरू हो जाना चाहिए था और अब तक ये पांचों एग्ज़ाम हो जाते, लेकिन नहीं हुए। और ना होने के पीछे वजह क्या है? UPSSSC की थोड़ा धीमी कार्यशैली, ठीक है। और इन परीक्षाओं का एक ना होने का रीजन ये भी था कि UPSSSC अपनी एजेंसी का, जो नई एजेंसी है, उनका चयन नहीं कर पा रही थी। और UPSSSC ने नई एजेंसी का चयन भी काफ़ी पहले कर लिया है, लेकिन अब तक कोई भी परीक्षा की डेट घोषित नहीं हुई है। तो आपको बता दूं, UPSSSC की जो पहली परीक्षा इस साल की होने वाली है वो आपकी फरवरी लास्ट में होने वाली है, ठीक है। फरवरी लास्ट में UPSSSC अपनी परीक्षाओं की शुरुआत करेगा और ये परीक्षा जो पहली हो सकती है वो हो सकती है आईटीआई इंस्ट्रक्टर 2022 की, और बाकी सारी परीक्षाएं बाद में ही कंडक्ट होंगी, चाहे वो नेत्र परीक्षण अधिकारी हो, दंत चिकित्सक हो, वीपीओ हो या फिर आपका ऑडिटर हो, ठीक है। तो वीपीओ को लेकर काफ़ी छात्रों के कमेंट आते हैं कि सर ये एग्ज़ाम आखिरकार कब तक होगा, 8-9 महीने हो चुके हैं इसका आवेदन किए हुए। बिल्कुल मैं आपकी बात समझता हूं कि आपने जून के महीने में आवेदन किया था और काफ़ी समय हो चुका है आवेदन किए हुए, लेकिन अब तक UPSSSC ने वीपीओ परीक्षा कोई सुध नहीं ली है, ठीक है। तो वीपीओ की जो परीक्षा है वो आपकी चुनाव बाद ही पॉसिबल है, ठीक है। और आपको मैंने बता दिया मई में आप संभावित मान के चलें, और अगर कुछ और चेंज होता है तो आपको बताऊंगा मैं। बाकी फिलहाल जो है परीक्षाओं का लेट होना साफ दिखाई दे रहा है, ठीक है दोस्तों।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं UPSSSC के विज्ञापनों को लेकर। जेई विज्ञापन, एजीटीए विज्ञापन और फार्मासिस्ट विज्ञापन, ये तीन विज्ञापन UPSSSC की प्राथमिकता में है और लाइन में लगे हुए हैं। और ये तीनों के तीनों विज्ञापन पैट 2022 के द्वारा ही जारी होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल ठीक सुना। और इनमें से एक विज्ञापन, और बात करूं मैं जेई विज्ञापन की, <coughs> तो जेई जो विज्ञापन है जेई का, वो आपको आने वाले सप्ताह में देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ये विज्ञापन बिल्कुल भी अब लेट नहीं होगा, क्योंकि आपको मैं एक बात और बता दूं, जो पैट 2022 की जो वैलिडिटी है वो 24 जनवरी थी लास्ट डेट। अब इसको UPSSSC बढ़ाने की तैयारी कर रहा है, क्योंकि ऐसा होता है कि जब तक पैट 2023 का रिजल्ट नहीं आता तब तक पैट 2022 ही मान्य रहेगा। जो भी विज्ञापन जारी होंगे वो पैट 2022 के द्वारा ही जारी होंगे। ठीक है, और आपको बहुत जल्द इसके संबंध में नोटिस देखने को मिल जाएगा, यानी कि 24 जनवरी के पहले पहले पैट 2022 की जो वैलिडिटी है उसके बढ़ने का नोटिस आपको देखने को मिलने वाला है। ठीक है, और उम्मीद करिए कि 22 जनवरी तक या उससे पहले पहले आपको इसका ऑफिशियल नोटिस देखने को मिल जाएगा कि पैट 2022 की मान्यता अब इस डेट तक बढ़ाई जाती है। ठीक है, और क्योंकि इसके पीछे जो इसकी वैलिडिटी है, इसके पीछे बढ़ाने के पीछे जो वजह है वो यही है कि UPSSSC को अभी तीन विज्ञापन पैट 2022 से ही जारी करने हैं, जिनमें से एक विज्ञापन जेई का जो विज्ञापन है, जेई का और फार्मासिस्ट का, ये विज्ञापन आपको आने वाले सप्ताह में देखने को मिल सकते हैं। बाकी जेई का तो कंफर्म है, आने वाले वीक में आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, और बाकी ये तीनों विज्ञापन जो हैं आने वाले 15 से 20 दिनों के अंदर देखने को आपको मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, और अगला जो सप्ताह होगा वो जेई वालों का होगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं पैट 2023 के रिजल्ट को लेकर। देखिए, जिस हिसाब से जो जानकारी मुझे मिल रही है UPSSSC से कि पैट 2022 की जो मान्यता है वो बढ़ाई जाएगी, तो इसको देखकर तो यही लगता है कि पैट 2023 का जो रिजल्ट है वो थोड़ा आपका लेट होगा। ठीक है ना, और उम्मीद करिए कि पैट 2023 का जो परिणाम है वो आपको अब 10 फरवरी या उससे पहले पहले देखने को मिले। जनवरी में उम्मीद काफ़ी कम है पैट 2023 के परिणाम की। ठीक है दोस्तों, अब एक बात यह भी है कि पैट 2023 से जो विज्ञापन जारी होंगे वो आखिरकार कब तक जारी होंगे, क्योंकि मार्च में चुनाव भी हैं। तो उम्मीद करिए कि पैट 2023 के विज्ञापन आने का जो सिलसिला है वो आपको अब अप्रैल या मई से ही देखने को मिले, यानी कि कम से कम तीन महीने आप मानकर चलिए पैट 2023 के विज्ञापनों को लेकर। और उसके बाद जब भी पैट 2023 के विज्ञापन आने शुरू होंगे तो एक के बाद एक लगातार विज्ञापनों की बारिश आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, तो फिलहाल पैट 2023 का परिणाम आपका फरवरी में आएगा, है ना। जनवरी में उम्मीद काफ़ी कम है और इसके जो विज्ञापनों की शुरुआत है वो थोड़ा लेट होगी, दो तीन महीने का आपको वेट करना पड़ेगा। जब भी कुछ इसमें बदलाव होगा आपको मैं बता दूंगा, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं लेखपाल की ज्वाइनिंग को लेकर। देखिए, लेखपाल की ज्वाइनिंग को लेकर बहुत जल्द आपको खुशखबरी मिलने वाली है और इसको लेकर आज समाचार पत्रों में खबर भी छपी है, आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ साफ-साफ लिखा है कि जल्द मिलेंगे 7,720 और लेखपाल तेजी, लेखपाल तेजी से निपटेंगे राजस्व प्रशासन के काम। देखिए, ये आप पूरा पढ़ सकते हैं और इसमें जो मुख्य बिंदु है वो यही है कि 7,720 अभ्यर्थियों की नियुक्ति के लिए राजस्व परिषद से संस्तुति की है। राजस्व परिषद अब चयनित लेखपालों की जिलावार तैनाती की प्रक्रिया में जुटा है। परिषद का इरादा है कि जिलों की आवश्यकताओं के अनुसार चयनित लेखपालों की सूची उपलब्ध संबंधित जिलाधिकारियों को उपलब्ध करा दी जाए, ठीक है। तो इन लेखपालों की जो है ज्वाइनिंग की प्रक्रिया बहुत ही जल्द शुरू की जाएगी। और आपको मैंने बताया भी था, उत्तर प्रदेश के अंदर लेखपालों की बहुत ज़्यादा कमी है और इस कमी को देखते हुए बहुत जल्द जो है इन 7,720 लेखपालों की ज्वाइनिंग की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी, ठीक है। जो और यहाँ देखिए साफ-साफ लिखा है कि प्रदेश में आय जाति निवास प्रमाण पत्र बनवाने के बनाने के, के लिए सत्यापन के काम में तेजी आएगी। जन्म व मृत्यु का सत्यापन भी जल्द हो, हो पाएगा और सरकारी पेंशन योजना के लिए पात्रता का परीक्षण भी जल्द हो सकेगा। जमीन की पैमाइश को भी रफ्तार मिलेगी। एग्री स्टैक योजना के तहत मौके पर जाकर खसरे की पड़ताल भी तेजी से हो पाएगी। वजह यह है कि प्रदेश को जल्द ही सात हजार आठ सौ सत्तानवे और लेखपाल मिल जाएंगे, जिनमें से 7,720 को जल्द नियुक्ति करने की तैयारी राजस्व परिषद कर रहा है, ठीक है। तो भैया बिल्कुल लेखपाल वालों के लिए खुशखबरी है, बहुत जल्द आपको तहसील भी मिल जाएगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं UPSSSC के परिणामों को लेकर। तो परिणामों को लेकर भी UPSSSC बिल्कुल स्पीड में काम कर रहा है, इस बात में कोई शक नहीं है। चाहे वो कंबाइंड टेक्निकल का रिजल्ट हो, जेई का रिजल्ट हो, मंडी का रिजल्ट हो, एएसओ का रिजल्ट हो, सभी परिणामों पर UPSSSC पूरा जोर लगा रहा है। और फिलहाल जो है आपको बता दूं, जेई 18 के परिणाम पर काम चल रहा है, कंबाइंड टेक्निकल पर काम चल रहा है और मंडी पर भी काम चल रहा है, ठीक है। और वीडियो पर काम अगले सप्ताह शुरू हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और एएसओ के परिणाम पर जब भी काम शुरू होगा आपको मैं तुरंत वीडियो के माध्यम से बता दूंगा, ठीक है। बाकी कंबाइंड टेक्निकल वाले, जेई वाले, मंडी वाले, है ना, बिल्कुल प्रसन्न रहें, खुश रहें, आपके परिणाम पर लगातार काम जारी है, ठीक है। तो परिणाम को लेकर जो भी नया अपडेट मिलेगा आपको सबसे पहले इस चैनल पर दे दिया जाएगा। दोस्तों यही न्यूज़ थी, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।